नमस्कार विद्यार्थियों, आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे बीए पार्ट थर्ड sanskrit व्याकरण का जो प्रथम प्रश्न पत्र है, भारतीय दर्शन एवं व्याकरण। उस प्रश्न पत्र में हम आचार्य अन्नम भट्ट विरचित जो तर्कसंग्रह है और जो वैशेषिक दर्शन का एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है, उसका द्रव्य प्रकरण में जो द्रव्य है दिक, उसको आज हम पढ़ेंगे। और दिक जो द्रव्य है उसका लक्षण देते हुए अन्नम भट्ट ने कहा है प्राच्य आदि व्यवहार हेतुर दिक। प्राच्य कहते हैं प्राच्य यानी पूर्व, तो पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, ये दिशाएँ मूल मानी जाती हैं। तो ये क्या कहते हैं कि प्राच्य आदि अर्थात जो पूर्व आदि हैं, आदि से तात्पर्य क्या है, पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, ये जो होते हैं इनके व्यवहार का जो हेतु होता है, व्यवहार कहते हैं ज्ञान को, यानी इनके ज्ञान का जो कारण है, इनके ज्ञान का जो हेतु है, वह क्या कहलाता है, दिक। यानी दिक नामक जो द्रव्य है नवद्रव्यों में, तो वह दिक कौन सा होता है जिससे हमको इस बात का ज्ञान हो कि यह पूरब है, यह पश्चिम है, यह उत्तर है, यह दक्षिण है। इस प्रकार का हमको जिससे ज्ञान होता है, उस हेतु को, उस कारण को क्या कहते हैं, दिक कहते हैं। दिक नामक द्रव्य होता है वो। वैसे सामान्य रूप से अगर हम देखते हैं तो जो दिक है उसका अर्थ होता है दिशा। तो इसमें क्या कहते हैं <clears throat> कि जिस द्रव्य से हमें प्राच्य आदि का जो ज्ञान हेतु होता है उसको कहते हैं दिक। फिर क्या कहा, <clears throat> क्योंकि प्राच्य आदि से क्या है, पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण आदि, ये सभी हेतु आ जाते हैं। सा चैका, कि सा माने वह, वह कौन, वह जो दिक है, वह जो दिशा है, चैका एक प्रकार की होती है। अब हमारे सामने एक सवाल खड़ा हो जाता है कि जब वह एक प्रकार की होती है तो फिर ये कौन से प्रकार हैं, पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, ये और भी उसके उपभेद हो जाते हैं। तो इस प्रकार से जो ये दिशाएँ हैं ये क्या है, एक भेद होते हैं, और भेद भी किसके, उपाधि के भेद होते हैं। और उपाधि क्या होती है, जिसके द्वारा ढक दिया जाता है, उपधीयते अनेन इति उपाधिय, जिससे उपा उपधित कर दिया जाए, जिससे ढक ढक दिया जाए, उसको क्या कहते हैं हम, उपाधि कहते हैं। अब ये जो पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण आदि हैं, ये क्या है, का दिशा के भेद नहीं है, ये दिशा के उपाधिगत भेद हैं। वैसे तो क्या कहा, सा चैका कि वह जो दिशा होती है वह एक ही होती है। और विभि, विभि कहता है, ये स्त्रीलिंग में है, विभू में गिप प्रत्यय लगा करके क्या है विभि बन जाता है स्त्रीलिंग में। तो यह व्यापक है और नित्या और जो हमेशा रहती है, यानी जो दिक नामक द्रव्य है वह कभी भी समाप्त नहीं होता है, वह हमेशा रहने वाला है। उसका एक भेद है, वह है विभु है और नित्य है। तो अब इन्होंने क्या कहा है कि जो विद्वान हैं, दूसरे विद्वान भी लगभग यही परिभाषा थोड़ा बहुत शब्दों में अंतर करते हुए दिक् के विषय में प्रस्तुत करते हैं। अब दिक् के विषय में जो परिभाषाएं प्राप्त होती हैं उनमें जैसे एक दिया है दूरांतिकादि हे, धी हेतु, यानी दूरांतिकादि। देखिए जैसे आप देखते हैं तो दूरांतिकादि, दूरांतिकादि धी हेतु, हेतु कहते हैं कारण को। तो दूर का तात्पर्य होता है कोई वस्तु हमसे कितनी दूर है, और अंतिक का तात्पर्य होता है कोई वस्तु हमारे कितने पास है। इसका जो बुद्धि का हेतु होता है, बुद्धि का मतलब होता है ज्ञान, यानी इस चीज को बताने वाला हमारी बुद्धि में जो हेतु होता है उस हेतु को क्या कहते हैं हम, दिक् कहते हैं। दिक् का तात्पर्य क्या होता है, दिशा। तो इसमें ये कहा है दूरांतिकादि हेतु दिक्। अब इसमें जब आप इसको पढ़ेंगे तो इसके जो उपभेद हैं जब आप व्याख्या करेंगे तो पहले तो आपको क्या है, इसका जो सीधा अर्थ है कि प्राच्य आदि के व्यवहार का जो हेतु होता है उसको दिक् कह देते हैं। वह एक प्रकार की होती है, वो विभु होती है और नित्य होती है। ये जो तीन कारण है, एक होती है, विभु होती है, नित्य होती है। इसके बाद आप क्या करेंगे, जो उसको बदल देंगे पैराग्राफ को, और उसके बाद क्या है, जब आप पढ़ते हैं तो आप बताएंगे कि वह जो है एक प्रकार की होती है। कौन? जो दिक् है। फिर देखिए पुस्तक में जब आप देखते हैं तो अन्य और दिशाएं दे रखी हैं, क्योंकि चार जो प्रमुख दिशाएं वो तो क्या होती हैं आपकी, पूर्व, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण हो जाती हैं, और उसके बाद <clears throat> चार और दिशाएं हो जाती हैं। जैसे आप देखेंगे तो आपने पढ़ा होगा पूर्व, उत्तर, पूर्व, पश्चिम, उत्तर, इसी प्रकार से दक्षिण, पूर्व, ये चार हो जाते हैं। और फिर उसके बाद और अन्य भेद हो जाते हैं जिनमें क्या है, आग्नेय, वायव्य, नैऋत्य और ईशान, ये चार और उपदिशाएं हो जाती हैं। इस प्रकार से कुल क्या है, दिशा के जो भेद हैं वे क्या माने जाते हैं, दस माने जाते हैं। तो इन दस भेदों को क्या है, ये उपाधिगत भेद हैं। जब आप पुस्तक पढ़ेंगे तो उस पुस्तक में आपको ये भेद मिल जाते हैं कि ये जो भेद हैं वो कैसे भेद हैं, उपाधिगत भेद हैं ये। और उपाधिगत भेद हैं तो देखिए कौन कौन से हैं कि आग्नेय, वायव्य, नैऋत्य और ईशान। देखिए चार तो ये दिशा हो जाते हैं, पूर्व, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। ये चार प्रमुख दिशाएँ हैं। और उसके बाद क्या है, चार उपदिशा हो जाती हैं। आग्नेय, वायव्य, कौन सी? आग्नेय, वायव्य, नैऋत्य, नैऋत्य, और फिर उसके बाद जो दिशा है वह कौन सी हमारी? ईशान, ईशान, और फिर ऊपर आकाश और नीचे पाताल, नीचे पाताल। इस प्रकार से क्या है, हमारी जो दिशाएँ हैं, कुल उप दिशा अगर हम देखते हैं तो टोटल मिलाएँगे तो दस प्रकार की दिशा हो जाती हैं। वैसे तो क्या है, मूल जो दिशाएँ हैं चार हैं, पूर्व, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। उसके बाद चार उपदिशा हो जाती हैं और चार जो उपदिशाएँ हैं वह आग्नेय, वायव्य, नैऋत्य और ईशान। और उसके बाद दो दिशाएँ ऊपर आकाश और नीचे पृथ्वी। तो इस प्रकार से जब हम देखते हैं तो दिशाओं के कितने भेद हो जाते हैं, दस भेद हो जाते हैं। और यह जो दस भेद हैं वह उपाधिगत भेद हैं, न कि दिशा के भेद हैं। इसलिए क्या कहा है अन्नम भट्ट ने कि साचैका कि वह एक ही होती है। और विभि, विभु आप जानते हैं कि जो सभी द्रव्यों में पाया जाए, सभी मूर्त द्रव्यों में पाया जाए, उसको क्या कहते हैं हम? विभु कहते हैं। और नित्य, नित्य उसको कहते हैं जिसका कभी जन्म नहीं होता है, जो कभी नष्ट नहीं होता है, उसको क्या कह देते हैं हम? नित्य कह देते हैं। तो इस प्रकार से जब आप इसकी विस्तार से व्याख्या कर लेंगे, फिर आपको क्या करना है, विशेष लिखेंगे। विशेष में इन दोनों को लिखना है। फिर तीसरा नंबर डाल के विशेष में हम लिख देंगे इसको, कौन सा? दूरांतिकादि धी हेतु, यानी दूर और पास के जो बुद्धि का जो कारण होता है, ज्ञान का जो हेतु होता है, उसको क्या कहते हैं? दिक् कहते हैं। और फिर जब आप इसकी व्याकरण लिखेंगे, व्याकरण में आपको पता ही है कि यहाँ ये स्त्रीलिंग का है, तद शब्द है, यहाँ ये विभु है, विभि है। जैसे आप लिखेंगे गीस प्रत्यय होकर के स्त्रीलिंग हो गया है, यहाँ पर आपकी विसर्ग संधि हो जाएगी व्यवहार हेतु प्लस दिक, और यहाँ प्राची प्लस आदि, यहाँ यण संधि हो जाएगी।
तो इस प्रकार से <clears throat> व्याकरण टिप्पणियाँ इसमें लिखने के बाद जब आप आगे बढ़ेंगे तो <clears throat> कुछ और एक ये जो इसमें दिए हुए हैं उनको लिख के, यानी सबसे पहले आपको संदर्भ लिखना है, फिर प्रसंग लिखना है, प्रसंग के बाद आप व्याख्या लिखेंगे, व्याख्या के बाद आपको विशेष लिखना है। दो तो ये हो गए, तीसरा ये हो गया। इसके बाद आपको क्या करना है, व्याकरण लिखनी है। तो दो तो लिखे हुए हैं। इसके बाद देखिए यहाँ लिख देंगे आप, मान लीजिए यहाँ हेतु प्लस दिक, जैसे आगे वाली जो व्याकरण टिप्पणी है वो क्या हो जाएगी, हेतु प्लस दिक, ये हो जाएगा। फिर उसके बाद प्राच्य आदि है तो इसमें लिख देंगे आप, जैसे यहाँ लिख देता हूँ प्राची प्लस आदि, यहाँ यण संधि हो जाएगी, और <clears throat> दो ये हैं, चार बहुत हैं। तो इस प्रकार से विद्यार्थियों आपको इसकी व्याख्या करनी है। आज के इस लेक्चर में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।